The real world में नया कैंपस ऐड हुआ है, Hustler's Campus, and you will be surprised to know my opinion about it. If this is your first time watching me, do hit that subscribe button. Welcome to DieselHead, this is Vivek. Let's roll the video fellas. मेरे चैनल पे लेके आ रहा हूं मैं एक गेस्ट को the real world से, जिसने बनाए हैं सात हजार डॉलर लास्ट मंथ में, और वो है लीडर बोर्ड पे। चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hustler's Campus के अंदर बेसिकली आपको ये सिखाया जाएगा कि जल्दी से जल्दी कैसे पैसा बनाया जाए, सो that कि आप अपनी मैट्रिक्स वाली जॉब जो नाइन टू फाइव की जॉब होती है उसको छोड़ के और अपने आप में सस्टेन कर पाओ और बाकी कोर्सेज कर पाओ, सो that कि आप अर्निंग धीरे धीरे करके अपनी बढ़ा पाओ। Hustler's Campus अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है और इसमें अभी बहुत ज़्यादा चैप्टर्स नहीं है। बेसिकली तीन चैप्टर्स हैं इसके अंदर, जिसमें अलग-अलग मॉड्यूल्स दिए हुए हैं, फिर उसमें लेसन्स हैं। तो जो पहला चैप्टर है वो हमेशा की तरह है स्टार्ट here, जिसके अंदर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन वगैरह दिया जाएगा, माइंडसेट वगैरह के बारे में, नेविगेशन वगैरह बताया जाएगा कि इस कैंपस को आप किस तरीके से नेविगेट कर सकते हो। इस चैप्टर में दो मॉड्यूल हैं जिसके अंदर हैं तीन वीडियोस। सेकंड चैप्टर है फ्लिपिंग या फिर ब्रूकी कोर्स। इसके अंदर डेली की छोटी-छोटी चीजों से इतना अमाउंट कैसे बना लो कि आप सस्टेन कर पाओ, सेल्फ सस्टेन कर पाओ, सो that कि आप अपनी जॉब छोड़ पाओ, वो जो नाइन टू फाइव वाली जॉब है ना उसको आप छोड़ पाओ। उसके बारे में डिटेल में बताया गया है कि आप कैसे उससे पैसा बना सकते हो और वो चीज़ें कहाँ से आएंगी, कहीं कुछ चीज़ें आपको अरेंज करनी है तो वो आप कैसे करोगे, राइट। इन सब चीज़ों से रिलेटेड है पूरा का पूरा जो सेकंड चैप्टर है, और इसमें आप बेसिक्स सारे के सारे सीख पाओगे कि कहाँ से कैसे पैसे बनाने हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को यूज़ करके, डेली रोज़मर्रा की जो चीज़ें होती हैं उन्हीं को यूज करके। थर्ड चैप्टर है मनी बैग माइंडसेट। इसके अंदर आपको ये सिखाया जाएगा कि आप जैसे कई बार डिस्ट्रैक्टेड रहते हो ना, तो डिस्ट्रैक्टेड ना होकर फोकस हो जाओ कि भाई मेरे को ये काम करना है, मेरे को पैसे बनाने हैं, तो वो फोकस कैसे लेके आना है। इसमें बेसिकली आठ मॉड्यूल्स हैं और बाईस वीडियोस या लेसन्स हैं जिनको आप सीख के आ, आगे बढ़ सकते हो और डेली की चीजों से पैसे बना सकते हो। अब ये तो हुआ अभी तक का कोर्स, मतलब ये क्योंकि नया कोर्स है तो इसके अंदर अभी ये तीन ही चैप्टर्स हैं, बाकी धीरे-धीरे करके इसके अंदर ऐड होते रहेंगे। तो जैसे ही आगे ऐड होंगे और कुछ कंसिडरेबल एडिशन होगा इसके अंदर, तो मैं डेफिनेटली इसके ऊपर दोबारा से वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को सारी चीजें बताऊंगा इसके बारे में। अब मेरा ओपिनियन क्या है इस कोर्स के बारे में, देखो यार मुझे लगता है कि ये कोर्स ना इंडियंस के साथ नहीं काम करेगा। इंडियंस इन the sense जितने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है ना, उनमें से किसी में ये काम नहीं करेगा। मतलब ज्यादातर चीजें इसमें से नहीं काम करेंगी। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही काम नहीं करेगा, कुछ चीजें काम कर सकती हैं, बट वो आपके ऊपर भी डिपेंड करती हैं कि आप उन कामों को कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। देखो जैसे पहली चीज है यार कि कार वॉशिंग। अब यहाँ पे हमारे कंट्री के अंदर Urban company already car washing की सर्विसेज प्रोवाइड करता है, तो अगर आप वो कर सकते हो तो अर्बन कंपनी जैसी कोई ना कोई वेबसाइट वगैरह ज्वाइन करके आप ये कर सकते हो, राइट। लेकिन इसके अलावा भी काफी सारी चीजें हैं जो इसके अंदर बताई गई हैं, लेकिन मुझे लगता है आ, India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, South Africa, ये जो कंट्रीज है ना, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, इनके अंदर ये चीजें फीजिबल उतनी नहीं है जितनी डेवलप्ड कंट्रीज में है। अब देखो यार, जैसे बेबी सिटिंग, अब यहाँ पे आपने देखा होगा, कई बार नोटिस किया होगा, आपका पड़ोसी बोलता है आपको अपना बच्चा देके, बेटा जरा दस मिनट के लिए बच्चा देख ले मेरा, या एक घंटे के लिए देख ले, या दो घंटे के लिए देख ले, मैं अभी आता हूँ। उसके लिए कोई पैसे नहीं देता है, और यहाँ पे आप पैसे <laughs> मांगोगे तो बुराई हो जाएगी, है ना। इसके साथ में जैसे वो दूसरी चीज है कुत्ता घुमाना। अब डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर क्या है ना कि हर चीज के आपको आसानी से पैसे मिल जाते हैं, क्योंकि लोगों को ना इन सब कामों के लिए कोई बंदा मिलता नहीं है डेवलप्ड कंट्रीज में। बट यहां पर अनएम्प्लॉयमेंट यार इतनी ज्यादा है और जो वेजेस हैं वो इतने कम हैं कि बंदे आसानी से मिल जाते हैं। आपकी फैमिली में ही कोई ना कोई बंदा ऐसा मिल जाएगा, कजन के बच्चे। बट बाहर के कंट्रीज में ऐसा नहीं होता, कजन के बच्चे भी पैसे लेके करते हैं ये काम। तो <laughs> अपने कंट्री में या फिर अपने जैसे कंट्रीज में ये काम थोड़ा सा मुश्किल है। अब तीसरी चीज आती है, जैसे <clears throat> एक और है यहाँ पे जिसके बारे में बताया गया है जिसे आप पैसे बना सकते हो, वो है लॉन मूविंग। अब यार ये लॉन मूविंग, घास काटना, लॉन की घास काटना। अब हमारे कंट्री में क्या है कि मोस्टली लोग माली को रखते हैं घास वगैरह काटने के लिए, और मशीन्स यहाँ पे उस लेवल की यूज नहीं होती हैं। मैनुअल मशीन्स मोस्टली यूज होती हैं, और जो इलेक्ट्रिक मशीन्स हैं वो अच्छी खासी कॉस्टली हैं। तो पहले तो आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, उसके बाद आप लॉन मूविंग स्टार्ट करोगे। और अपने जैसे कंट्रीज में लोगों के पास लॉन्स ही नहीं है, बहुत सारे लोगों के पास लॉन्स ही नहीं है, तो घास ही नहीं है। मेरे ही घर में नहीं है, मैं दूसरों की क्या बात करूं यार। <laughs> क्योंकि इंडिया में मोस्टली मिडिल क्लास लोग रहते हैं, है ना। मिडिल क्लास लोग सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर, और घर मिल जाता है यही बहुत बड़ी बात है। मतलब एक ठीक ठाक सा घर है किसी के पास तो हम लोग लॉन वगैरह जल्दी से बनाते नहीं हैं, ठीक है। और जिन लोगों के पास लॉन है तो उन लोगों ने ऑलरेडी अपने एम्प्लॉयज़ वगैरह रखे हुए हैं, माली वगैरह रखे हैं। तो ये भी इंडिया जैसे किसी कंट्री में नहीं हो पाएगा। India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, South Africa, South Africa का मुझे कंफर्म नहीं है, बट फिर भी आप उसे लेके चलो साथ में, ठीक है ना। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज सारे के सारे आप एक ही साथ लेके चलो, क्योंकि इन सब कंट्रीज में ये चीज भी नहीं हो पाएगी। और चौथी जो चीज है, जैसे कई बार हमारे घर में कबाड़ा वगैरह पड़ा होता है, उसको बेच दिया, या फिर जो हम चीजें यूज नहीं कर रहे हैं उन्हें बेच दिया, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो वो भी अब देखो हम लोगों के साथ क्या है, हम ना चीजों को ओवर यूज करते हैं। हमसे इन द सेंस जितने भी इस तरीके के कंट्रीज हैं, सारी चीज़ों को हम ओवर यूज़ करते हैं। हमारे पास 10-10, 12-12, 15-15 साल पुरानी गाड़ियां, बाइक्स वगैरह होती हैं। मैं दूसरों की क्या बात करूं, मेरी खुद की गाड़ी मैंने अभी इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करने के लिए भेजी हुई है, सो that कि मैं उसे 10 साल से ज़्यादा चला पाऊँ, क्योंकि मेरी गाड़ी को 10 साल हो गए थे। तो जब हम लोग इतना चीज़ों को ओवर यूज़ करते हैं तो जब उन्हें बेचेंगे ना तो बहुत ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं। फ्रैंकली स्पीकिंग ये भी उतना ज़्यादा फीजिबल नहीं है। हम लोग क्योंकि कबाड़ा तो बेचते ही हैं ना अपने घरों में से, रद्दी बेचते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम बेचते हैं घर में से, और वो कबाड़ी वाले के पास जाता है और कबाड़ी वाला कौड़ियों के दाम में लेके जाता है। तो उससे घर तो नहीं चलने वाला, लाइफ तो नहीं चलने वाली, राइट। तो ये भी तरीका यहाँ पे नहीं काम करेगा। <laughs> अब आ, लोग घर की वॉशिंग भी कराते हैं, राइट? तो वो भी India में नहीं हो पाएगा यार, क्योंकि यहाँ पे क्या है, हमारे घर में खुद ऐसा होता है, चौक पे जाते हैं मेरे फादर और वहाँ से एक मजदूर को लेके आ जाते हैं और उसको आजकल जो भी मजदूरी चल रही है वो मजदूरी देके पूरा घर साफ करवा लेते हैं अच्छे तरीके से। इन केस हम लोग नहीं कर पाते हैं, कई चीज़ें होती हैं ना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, छत वगैरह क्लीन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, मल्टी मल्टीपल फ्लोर्स हैं, तो उस तरीके के काम करने के लिए मेरे फादर तो एक मजदूर को ले आते हैं, महीने में एक बार ले आते हैं और वो प्रॉपर तरीके से काम करके और पूरी सफाई कर देता है। काम वाली आंटी लगी हुई है, बट वो जानते हो आप उस तरीके से काम नहीं हो पाता। बट स्टिल पॉइंट मेरा वही है घूम फिर के कि ये भी India के अंदर फिजिबल नहीं है। मैं देखो एक एग्जांपल देता हूं आपको, डेवलप्ड कंट्रीज में क्यों फिजिबल है। मेरा एक फ्रेंड है ऑस्ट्रेलिया में, उसने अभी ये दो चार साल पुरानी बात है, उसने एक ड्रेन पाइप साफ करने वाले बंदे को बुलाया अपने घर पे, उसका ड्रेन पाइप चोक हो गया था। तो वो बंदा आपको पता है कौन सी गाड़ी में आया था? वो मस्टैंग में आया था, एक ट्रक साथ लेके। वो ट्रक साथ लेके आया, उसने उसकी नाली साफ की, ड्रेन पाइप साफ किया, उसके बाद में जो कचरा निकला वो अपने ट्रक में डाला और लेके चला गया। और पता है कितने पैसे चार्ज किए उसने? हजार डॉलर चार्ज किए हैं उसने। समझ रहे हो आप फर्क, समझ रहे हो आप? India में कोई नहीं देगा हजार डॉलर। चलो ठीक है, मैं ये मानता हूं कि ऑस्ट्रेलियन डॉलर यूएस डॉलर से कम है, बट स्टिल वो पांच छह साल पुरानी बात है यार। हजार डॉलर बंदा लेके गया है, मस्टैंग पे आया है, समझ रहे हो आप? तो चीजें वहां पे करना इजी है, यहां पे आप नाली साफ कराते हो, किससे कराते हो? कोई ना कोई मिल जाता है, आते हैं लोग करने वाले, साफ करने वाले, आप उनसे साफ करा लेते हो, राइट? तो India के अंदर ना ये सब काम हसल, ये वाले हसल करना इजी नहीं है। मतलब देखो, आप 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 जिस लेवल पे हो उस लेवल पे आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, और अगर करनी भी शुरू कर दी तो सस्टेन नहीं कर पाओगे मेरे हिसाब से, ठीक है ना? क्योंकि देखो आप जो खड़ा करने की कोशिश कर रहे हो ना, वो India में इन सब चीजों से नहीं हो पाएगा, बाहर के कंट्रीज में हो जाता है। और फिर एक और भी चीज आ जाती है ना कि वो जो सोशल डायलमा होता है, जो प्रॉब्लम्स होती है, अच्छा ये ये काम कर रहा है, ये काम कर रहा है, वो थोड़ा सा ऑकवर्ड हो जाता है। बाहर के कंट्रीज में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि अगर वहां पे तो काम काम ही माना जाता है, ऐसा नहीं है कि ये काम गंदा है या वो काम गंदा है, क्योंकि मोस्टली वो लोग हाथ नहीं लगाते हैं चीज़ों को, वो हर चीज़ के लिए मशीनें यूज़ करते हैं। और अपने India की तो कहानी ही अलग है, अपने India की क्या, जितने भी ये डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन सब की कहानी एक जैसी है इस मामले में, मुझे लगता है। देखो मैं पाकिस्तान गया नहीं हूँ, मैं बांग्लादेश नहीं गया हूँ, मैं नेपाल नहीं गया हूँ, तो मुझे नहीं पता ग्राउंड रियलिटी क्या है। बट क्योंकि ये सारे कंट्रीज, श्रीलंका भी हो गया, ये सारे कंट्रीज ऑलमोस्ट सिमिलर से हैं, तो मुझे लगता है सेम सेम सी कहानी होगी। तो ये चीजें ना India के अंदर फिजिबल नहीं है, या India जैसे कंट्रीज के अंदर फिजिबल नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि कोई कंट्री ऊपर है या नीचे है, बट सारे के सारे जितने भी डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज हैं, not developed, developing countries हैं, उनके अंदर थोड़ा सा इन कामों को करना मुश्किल है। तो मुझे लगता है Hustler's Campus के अंदर जितने भी टास्क हैं अभी तक, अभी तक जो भी तरीके बताए गए हैं पैसे बनाने के लिए, वो थोड़ा सा मुश्किल है करना। बट हाँ, एक काम जो मुझे लगा वो कार वॉशिंग वाला, या फिर जो आप अर्बन क्लैप पे कर सकते हो, वो थोड़ा सा मेरे को फीजिबल लगता है। बट अर्बन क्लैप India में अच्छा खासा चंक ऑफ मनी आपकी मेहनत का ले लेगा, तो बेसिकली आप बचा नहीं पाओगे और आपकी वही नाइन टू फाइव वाली जॉब की तरह हो जाएगा। क्योंकि मैंने भी अभी कुछ दिन पहले अर्बन क्लैप से एक एसी वाले को बुलाया था मेरा एसी क्लीन करने, तो उसका ये कहना था, मैंने आ, शायद आठ सौ रुपये दिए थे उसको, उसका ये कहना था कि उसको सिर्फ पाँच सौ रुपये मिले, मतलब तीन सौ रुपये वो ले गए, अर्बन क्लैप वाले ले गए, अर्बन कंपनी वाले ले गए। तो मेरे को लगता है कि ये इस तरीके के टास्क, क्योंकि आपको डायरेक्टली टास्क ये वाले मिलेंगे नहीं आसानी से, है ना, क्योंकि आप अपने रिलेटिव्स में, जान पहचान वालों में अगर ये चीज़ बोलोगे तो पहली बात तो वो आपका मजाक उड़ाने लग जाएंगे, और वो चीज़ ना आप शर्म की वजह से, हेजिटेशन की वजह से वो चीज़ आप कर नहीं पाओगे। देखो मैं ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूं, जो सच्चाई है वो यही है। तो ये काम आप नहीं कर पाओगे। तो मेरे हिसाब से Hustler's Campus जो the real world के अंदर है, India और India जैसे कंट्रीज के लिए, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए ये बिल्कुल बेकार है अभी तक तो है। मतलब आगे आने वाले जो चैप्टर्स हैं उनके अंदर कुछ नई चीज़ें अगर ऐड होती हैं तो डेफिनेटली मैं अपडेट करूंगा, बट अभी तक मुझे लगता है कि ये India में फीजिबल नहीं है या फिर डेवलपिंग कंट्रीज में ये फीजिबल नहीं है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाह रहे हो Hustler's Campus को देख के the real world को, तो मत करो, टू बी वेरी फ्रैंक। देखा, मैं बिल्कुल सच और बिल्कुल साफ साफ बताता हूं, ये पहला कैंपस मुझे यहां पे ऐसा दिखाई दिया जिसकी वर्थ नहीं है। रियल वर्ल्ड के अंदर पहला कैंपस मेरे को ऐसा दिखाई दिया जिसकी वर्थ नहीं है। और एक चीज और मैं बता दूं, ये जो Hustler's Campus है ना, ये आ, मैंने क्योंकि लेसन्स देखे और मैंने ये नोटिस किया, social media plus AI, social media plus client acquisition वाला जो कैंपस है ना, उसके अंदर ये पहले एक छोटा सा पार्ट हुआ करता था, सो that कि लोग जब ट्रांजिशन कर रहे हैं ना मैट्रिक्स से, तो वहां से जब आप ट्रांजिशन करते हो the real world की तरफ अपने सेल्फ सस्टेन होने के लिए, तो उसका ये पार्ट था social media plus client acquisition campus के अंदर। बट अब इसको कर दिया है अलग। तो तब ये था कि ऐसा कि भाई कोई मैट्रिक्स से आ रहा है तो यहां पे जब ट्रांजिशन करेगा तो उसके लिए चीजें आसान हो जाएंगी। देखो डेवलप्ड कंट्रीज में ये फिजिबल है, चीजें आसान हो जाएंगी, बट यहां नहीं हो पाएगा। तो ये कुछ नए पार्ट मेरे को यहाँ पे दिखाई दिए हैं, कुछ पुराने हैं, कुछ वीडियोस पुराने हैं, कुछ नई वीडियोस हैं इसके अंदर। तो ये था मेरा ओपिनियन अबाउट Hustler's Campus. आपकी इच्छा है, आप इसको देख के अगर ज्वाइन करना चाह रहे हो, आपकी मर्जी है, करना चाहो तो कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इस चीज को देख के the real world को ज्वाइन करो। इसके अलावा बहुत सारे कैंपसेस हैं जिसके अंदर मैं हूं, content creation plus AI, social media है, अपना क्रिप्टो है, ट्रेडिंग है, काफी सारे कैंपसेस हैं जिनको आप परस्यू कर सकते हो यहां पर, और उसमें डेफिनेटली आपको नई चीजें सीखने को मिलेंगी। बट इसके लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, Hustler's Campus के लिए मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। और हाँ, भूलना मत कि मैं गेस्ट को लेके आ रहा हूं जिसने बनाए हैं सात हजार डॉलर the real world के अंदर लास्ट मंथ में, और वो लीडर बोर्ड पे भी है। If you enjoyed watching this content, do hit the like button, share the video, and we'll be meeting in the next video.